ओक सपोर्ट स्पुतनिक नहीं सफलता का एहलान किया गया है लेकिन अब तक एक भी वैक्सीन आम लोगों के लिए उपलब नहीं हो सकी है ओक सफोर्ट युनिवर्सिटी की वैक्सीन से दुनिया को काफी उम्मीदे हैं लेकिन कुछ कारणों से इस वैक्सीन के ट्रायल को रोकना पड़ा था ब्रिटेन में तुद दुबारा ट्रायल शुरू करने के लिए मंजूरी मिल गई लेकिन अमेरिका में ओक सफोर्ट का ट्रायल दुबारा शुरू नहीं हो सका है इसी बीच फाइजर कंपनी की वैक्सीन के जल्दी सपल होने की खबर आई है इससे पहले सूमवार को वाइट हाउस के एक अधिकारी ने कहा था कि सबसे अधिक खत्रे का सामना करने वाले अमेरिकी लोगों के लिए दिसंबर तक वैक्सीन आ सकती है अधिकारी ने कहा था कि सबसे पहले बुजुर्ग लोगों और मेडीकल वर्कर्स को वैक्सीन मिलेगी बता दें कि अमेरीकी स्वास्ते संस्था CDC ने भी एक टाइम लाइन जारी कर दिया है CDC ने अमेरीकी राज्यों से कहा है कि वे जन्वरी तक वैक्सीनेशन प्रोग्राम शरू करने के लिए तयार रहें यह भी कहा गया है कि वैक्सीन क्यामपेन मुफ्त होगा वहीं डॉक्टर एंथनी फावची सहित अन्यप्रमुख एक सपर्ग का कहना है कि ऐसा संभवत तो है कि साल के अंतक अमेरीका में कोरोना वैक्सीन आम लोगों को मिलने लगे लेकिन इसकी उम्मीद कम है इससे पहले ट्रम्प अमेरीका में 3 नवंबर को होने वाले चुनाव तक वैक्सीन लॉंच करने की कोशिश कर चुके है लेकिन इतनी जल्दी सफलता मिलती नहीं दिख रही